हमें जीवन में आगे बढ़ने के लिए सामान्य ज्ञान की बजाय विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता होती है। सामान्य ज्ञान और विशिष्ट ज्ञान में क्या अंतर होता है, इसे इस उदाहरण से समझते हैं। रमेश और सुरेश दो दोस्त हैं। दोनों ने अभी अभी ग्रेजुएशन की डिग्री ली है। दोनों ही आगे बढ़ने के लिए सेल्स प्रोफेशन को अपनाने का फैसला करते हैं। रमेश सेल्स सीखने के लिए एक बेहतरीन प्रबंधन संस्थान में एमबीए के सेल्स स्पेशलाइजेशन कोर्स में भाग ले लेता है और सुरेश सेल्स सीखने के लिए किसी बढ़िया नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी को ज्वाइन कर लेता है, जिसका ट्रेनिंग प्रोग्राम बहुत बेहतर होता है। दोनों ही दोस्त बहुत मेहनती हैं। उनमें अपने द्वारा लिए गए निर्णयों के प्रति पूर्ण समर्पण की भावना से काम करने की आदत है। वे जिस भी काम को हाथ में लेते हैं, पूरा करके ही दम लेते हैं। वे अपने अपने कामों में इतने व्यस्त हो गए थे कि उन्हें पता ही नहीं चला कि तीन साल कितनी जल्दी बीत गई। वैसे तो वे मिलते रहते थे, लेकिन आज तीन साल बाद रमेश और सुरेश अपने शहर की एक कॉफ़ी शॉप पर मिलते हैं। आज रमेश एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी में सेल्स मैनेजर के पद पर काम कर रहा है, जहाँ पर उसे आठ सेल्स एग्जीक्यूटिव की टीम रिपोर्ट करती है। इस पद पर रमेश का सालाना पैकेज छह लाख रुपए है। इसी दौरान रमेश ने अपने पद के रुतबे के हिसाब से एक गाड़ी भी खरीद ली है। सुरेश जिस नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी के साथ काम कर रहा है, वहाँ पर तीन साल की मेहनत के बाद आज उसकी टीम तीन हज़ार से ज़्यादा सदस्यों की हो गई है, जो दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। सुरेश भी सालाना छह लाख रुपए के आसपास कमाता है, इसने भी गाड़ी खरीद ली है। आज दोनों ही अपने सौभाग्य पर बहुत खुश हैं। वे कॉफ़ी पीते हुए एक दूसरे का हालचाल पूछते हैं और अपने अनुभव साझा कर रहे हैं। इसी दौरान कैफेटेरिया में लगे हुए बड़े से एलसीडी स्क्रीन में चल रही ब्रेकिंग न्यूज़ पर दोनों की निगाह पड़ी और दोनों ही अपनी जगह से अचानक उठकर लगभग दौड़ते हुए उस टीवी तक पहुँच गए। टीवी में यह समाचार दिखाया जा रहा था कि सरकार ने काफ़ी सारी विदेशी कंपनियों की मोबाइल ऐप्स बैन कर दी है। साथ ही साथ यह भी समाचार दिखाया जा रहा था कि सरकार ने कुछ नेटवर्क मार्केटिंग कंपनियों पर कड़ी कार्रवाई करते हुए जाँच के आदेश दिए हैं। साथ में यह भी आदेश पारित किया है कि जाँच पूरी होने तक उनके सभी बैंक खाते सील कर दिए गए हैं। उन कंपनियों को हिदायत दी गई है कि उन्हें अपना ऑपरेशन रोकना होगा। दुर्भाग्य से रमेश और सुरेश जिन कंपनियों के साथ काम कर रहे थे, उनका नाम इस लिस्ट में शामिल है। यह समाचार सुनते ही दोनों के पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। दोनों के दिमाग अचानक से कुछ समय के लिए सुन्न पड़ गए। दोनों के चेहरों का रंग सफ़ेद हो गया। उनकी सांसों की गति तेज हो गई और उस एयर कंडीशन्ड हॉल में भी उनके चेहरे पर पसीने के बूंदें साफ़ दिखाई दे रही थी। उनकी आँखों में आँसू तो थे, लेकिन वे बाहर नहीं दिखाई दे रहे थे। वे बस टीवी की ओर टकटकी लगाए हुए देख रहे थे।
उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि यह क्या हो गया, कैसे एक सरकारी आदेश ने उनका सौभाग्य अचानक दुर्भाग्य में बदल दिया। दोनों ही पास में पड़ी हुई कुर्सियों पर निढाल होकर बैठ गए। कुछ समय तक दोनों ही कहीं शून्य में खोए हुए इसी तरह चुपचाप बैठे रहे। उन्हें अपने आसपास हो रही हलचल का एहसास भी नहीं था और न ही उन्हें आसपास हो रही बातचीत का कोई शोर सुनाई दे रहा था। साहब, आपका बिल। जब वेटर ने दो तीन बार ज़ोर से कहा, तब अचानक से दोनों इस शून्य से बाहर आए और सुरेश ने उसे दो कॉफ़ी और लाने का ऑर्डर दिया, वह बिल साथ में लाने को कहा। फिर दोनों ने आपस में बातचीत किए बिना ही अपने मोबाइल फ़ोन निकाले और अपने किसी खास से इस सिलसिले में बातचीत करने लगे। उन्होंने फ़ोन पर सबसे पहले क्या बात की होगी? हर इंसान, विशेषकर किसी भी संकट की स्थिति में, अपने उपलब्ध ज्ञान के आधार पर इससे निपटने का निर्णय लेता है। रमेश और सुरेश ने भी वही किया और उन्होंने अपने सीनियर से इस मामले पर फ़ोन करके स्थिति और आगामी रणनीति पर बातचीत की। स्वाभाविक है कि उनके सीनियर ने कहा होगा कि अब यहाँ कुछ नहीं बचा है, उन्हें दूसरे अवसरों की खोज शुरू कर देनी चाहिए। इस बारे में आगे बताई जा रहे चार सवालों का जवाब आप वीडियो में ऊपर दाएँ कॉर्नर में दिखाई दे रहे लिंक पर क्लिक करके या फिर कमेंट बॉक्स में लिखकर जवाब दे सकते हैं। पहला सवाल, नई जगहों से दोनों में से किसके पास ज़्यादा निमंत्रण होंगे, रमेश या सुरेश? प्रश्न दो, किसे ज़ीरो से शुरू नहीं करना पड़ेगा, रमेश या सुरेश? प्रश्न तीन, किसे कम नुकसान उठाना पड़ेगा, रमेश या सुरेश? प्रश्न चार, भविष्य में कौन बेहतर स्थिति में होगा, रमेश या सुरेश? अगर आपके चारों सवालों का जवाब सुरेश है तो बहुत बढ़िया, आप भी उन विशेष लोगों में शामिल हैं जो अपने विशिष्ट ज्ञान का प्रयोग करते हैं। Adhik Prapt Karne Ki Prakriya पुस्तक के अनुसार सामान्य ज्ञान से केवल नौकर बना जा सकता है, लेकिन मालिक बनने के लिए विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता होती है। रमेश के सीनियर भी सामान्य ज्ञान के ही विद्यार्थी हैं, जो उसे यही सलाह देंगे कि दूसरी नौकरी खोजो और उसमें मेहनत करो जिससे तुम तरक्की कर सको। जबकि सुरेश के सीनियर विशिष्ट ज्ञान के विद्यार्थी हैं, वे उसे यह सलाह देंगे कि दूसरी ज़्यादा बेहतर कंपनी यह है जिसमें हम अपनी पूरी टीम के साथ जाएँगे, जहाँ पर हमें बेहतर अवसर मिल रहे हैं, जहाँ हमारे साथ हमारी टीम भी तरक्की करेगी। दोनों ही सेल्स के प्रोफेशन में है, लेकिन दोनों में ज्ञान का केवल एक छोटा सा अंतर है। एक अपने ज्ञान का दूसरों के लिए प्रयोग कर रहा है और दूसरा अपने ज्ञान का प्रयोग खुद के लिए कर रहा है। इसे इस तरह से भी समझ सकते हैं कि रमेश दूसरों के बाग की देखभाल करता है, परंतु सुरेश अपने लिए खुद के पेड़ लगा रहा है और उनकी देखभाल कर रहा है।
हालाँकि रमेश के मालिकों के पास बहुत बड़ा बाग है, लेकिन रमेश कभी भी इसका मालिक नहीं बन सकता है। हालाँकि सुरेश के पास कुछ ही फलदार पेड़ हैं, परंतु वह उनका मालिक है। वह मेहनत से जितने चाहे और पेड़ों का मालिक बन सकता है और अपना मुनाफा बढ़ा सकता है। यह इसके लिए रमेश के जैसे पढ़े लिखे समझदार नौकरों को तनख्वाह के बदले में रख सकता है और अपने बाग की बेहतर सेवा करवा सकता है, ताकि वह और ज़्यादा अवसरों की तलाश कर सके, जबकि रमेश यह नहीं कर सकता है। आप इसे और गहराई से समझने के लिए Adhik Prapt Karne Ki Prakriya पुस्तक में जान सकते हैं। इस पुस्तक से आप यह समझ सकते हैं कि क्या आप सामान्य ज्ञान के विद्यार्थी हैं या फिर विशिष्ट ज्ञान के विद्यार्थी हैं। इस पुस्तक को अगर आप अभी आर्डर करते हैं तो आपके लिए इस पुस्तक पर लगने वाला शिपिंग चार्ज बिल्कुल फ्री है। आप इसे फ्लिपकार्ट, Notion Press और अमेज़न पर भी आर्डर कर सकते हैं। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।